नमस्कार, मैं हूं आपके साथ रानी बैरागी। चलिए नजर डालते हैं आज की कुछ खास खबरों पर। वैश्विक बाजार में कच्चे तेल की कीमतों में लगातार तेजी के बावजूद देश में Petrol-Diesel की कीमतें नहीं बढ़ रही है, जिसका असर तेल कंपनियों की कमाई पर पड़ रहा है। पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव को देखते हुए कंपनियों ने Petrol-Diesel की कीमतों में इजाफा नहीं कर रही है। विशेषज्ञों का कहना है कि चुनाव के बाद तेल कंपनियां Petrol-Diesel के दाम पाँच से छह रुपए प्रति लीटर तक बढ़ा सकती है। विशेषज्ञों का कहना है कि Petrol-Diesel की कीमतों में बढ़ोतरी नहीं करने से कंपनियों को भारी नुकसान हो रहा है। ऐसे में उनके लिए सामान्य रूप से मार्जिन बनाए रखने के लिहाज से कीमतों में पाँच से छह रुपये प्रति लीटर तक की बढ़ोतरी करना जरूरी हो गया है। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में अगर कच्चे तेल की कीमतें उच्च स्तर पर बनी रही तो पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव के बाद Petrol-Diesel के दाम जरूर बढ़ेंगे। आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज के विश्लेषक प्रबल सेन का कहना है कि अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल की कीमतों में उतार चढ़ाव का असर घरेलू बाजार में भी दिखता है। वैश्विक बाजार में कच्चा तेल अगर एक डॉलर प्रति बैरल महंगा होता है तो घरेलू बाजार में दाम 45 से सैंतालीस पैसे प्रति लीटर तक बढ़ जाते हैं। लेकिन विदेशी बाजारों में कच्चे तेल में तेजी से तेजी के बावजूद घरेलू बाजार में दिवाली के बाद से Petrol-Diesel की कीमतें स्थिर है। नवंबर के बाद कच्चा तेल 25 डॉलर प्रति बैरल तक बढ़ चुका है। रूस और यूक्रेन के बीच तनाव जारी रहने से अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कच्चे तेल की कीमत मंगलवार को चौरानवे डॉलर प्रति बैरल पहुंच गई। साल 2014 के बाद यह पहला मौका है जब क्रूड की कीमत इस स्तर पर पहुंची है। एक्सपर्ट्स का कहना है कि अगर रूस और यूक्रेन के बीच तनाव बना रहता है तो कच्चे तेल की कीमत 125 डॉलर प्रति बैरल तक पहुंच सकती है। आज के अंक में फिलहाल इतना ही। कल फिर होगी आपसे मुलाकात। नमस्कार।
Latest खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल Nation Bharat को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि कोई खबर छूट न पाए।